हेलो अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब खैर खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे, मज़े में होंगे। तो आज मैं आप लोगों के सामने रेडी होने लगी हूँ, तो मैं आपको बताती हूँ कि मैं अपने फेस पे क्या क्या अप्लाई करती हूँ। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आप ही आप क्या लगाती हैं, आपकी बेस कौन सी है, तो ये सब कुछ मैं आपको आज के वीडियो में दिखाने लगी हूँ। तो चले चलते हैं। अभी आप देखिए मैंने सिर्फ मुँह धोया है, कुछ भी नहीं लगाया फेस पर, तो जो भी करूँगी आप लोगों के सामने करूँगी। तो चले सबसे पहले बताती हूँ क्या लगाती हूँ।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर जो है ये जॉनसन का लोशन लिया है जो कि मीरा का है। सबसे पहले मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करूँगी, तो इसको बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में लूँगी, वन टू ड्रॉप्स इतना सा बस लिया है और इसको अच्छे से जो है ना ये मैं इससे मॉइस्चराइज़ करूँगी अपने हाथों को और फेस को। सर्दियाँ हैं, ड्राइनेस है, खुश्की है, वैसे भी मेरी स्किन बहुत ड्राई है तो इसलिए मॉइस्चराइजिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं इसी से कर लूँगी क्योंकि ये जो है केमिकल फ्री होता है, इसमें किसी भी तरह के कोई केमिकल्स नहीं, तो इससे आपकी स्किन जो है ख़राब नहीं होती, तो आप आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो है सेकंड स्टेप वो है बेस का। तो बेस मेरे पास ये है ज़ीरो थ्री इसका नंबर है, रिदा जैन की ये बेस है। तो इसको मैंने थोड़ी सी हाथ में निकाल ली क्योंकि इसका स्टॉपर्स ख़राब था, इसलिए मैंने ऐसे ही निकाली। और अब मैं इसको फिंगर की हेल्प से जो है सारे फेस पर लगाऊंगी, ड्रॉप ड्रॉप करके इस तरह ये सारे फेस पर ऐसे लगा लेनी है। और फिर इसके बाद इसको जो है आपने टैप करना है। आप इसको स्पंज की हेल्प से कर सकते हैं, ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से, या फिर आप मेरी तरह इसको फिंगर की हेल्प से भी कर सकते हैं। मैं इसको फिंगर की हेल्प से इस तरह सारे का सारा ब्लेंड कर रही हूँ और सारा मिक्स कर रही हूँ ताकि अच्छे से जो है स्किन के साथ मैच हो जाए और बिल्कुल नेचुरल सी लुक आएगी। इसको लगाकर ओवर नहीं लगेगी, बहुत ज़्यादा फेयर नहीं होगा। और ये बेस कलर वैसे भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़ीरो थ्री रिदा जैन का है। इससे बहुत ही नेचुरल सी बेस बनती है, बिल्कुल भी फेस जो है वो ओवर नहीं लगता, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सी लुक आती है। और कहीं party makeup पर या get together पर, दावत पर जाने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो इस तरह मैं इसको फिंगर की और हेल्प से हाथ से सारे के सारा जो है लगा रही हूँ, फैला रही हूँ। तो ये देखें बिल्कुल नेचुरल सी बेस जो है वो मेरी बन गई है। ये जी आप इसको जो भी आप ब्यूटी ब्लेंडर है आप उससे भी लगा सकते हैं इजी से। तो ये मेरी बेस लग गई है, ये देखिए कहीं से भी ख़राब नहीं हुई। क्या ये बेस बिल्कुल एक जैसी लग गई है। इसके बाद जो सेकंड स्टेप है वो है ब्लश ऑन का, और ब्लश ऑन मेरे पास है जी ये वाला ब्लश ऑन है, थ्री इन वन इसमें शेड है और ये ग्लिटर है चिंकी चिंकी। इसको लगाकर आप लोगों को ज़्यादा हाइलाइटर की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो मैं इसमें से ये पिंक वाला शेड ले रही हूँ और मैं इसको अब अच्छे से चीक पर अप्लाई कर लूँगी। ये जी इसे एप्पल चीक्स बना लूँगी और बहुत सॉफ्ट सी लुक आएगी इसको।
और ये दूसरी साइड पर भी जो है इसको इस तरह ही लगा लूँगी। बहुत इजी है, इससे ज़्यादा जो है वो अगर आप लोगों के पास हाइलाइटर नहीं है तो आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको हाइलाइटर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसी तरह इसको मैं नो नोज़ पे भी लगा लूँगी, लिप्स के ऊपर भी, नीचे भी और चिन पे भी अच्छे से लगा लूँगी और थोड़ा सा यहाँ फोरहेड के ऊपर भी। इस सब का सारा फेस जो है ना बहुत अच्छे से लुक देगा। और ये तो थोड़ा सा मैं ऐसे ही फिंगर की हेल्प से आइज़ के ऊपर भी लगा लूँगी यहाँ पर जी, आसानी से यहाँ पर भी लगा ली।
तो ये सारे का सारा
सारा जब ब्लश ऑन अप्लाई हो गया, अब थोड़ा सा जो है वो मैं आइज़ के ऊपर भी शेड लगा रही हूँ गोल्डन सारे। इसके बाद ये मेरे पास पिंक कलर का हाइलाइटर है, बहुत ही लाइट कलर है, इसका भी ओवर नहीं है। इसको भी मैं थोड़ा सा हाईलाइट वाली जगह पर जो फेस बोन है आपकी उसके ऊपर लगाना है और उसके बाद थोड़ा सा जो है चिन के नीचे जो बोन है वहाँ पर लगा दिया है इस तरह से दोनों साइडों पे। इससे आपका फेस जो है वो छोटा छोटा लगेगा। और इसी तरह फिंगर की हेल्प से थोड़ा सा नोज़ के ऊपर और आइज़ के ऊपर भी इस तरह सारे का सारा जो है ना हाइलाइटर अप्लाई कर दूँगी। और इसको फिर इसके बाद जो है ऊपर भी फोरहेड पे भी जो है ना इसी तरह थोड़ा थोड़ा बस बिल्कुल सा लगाऊंगी ताकि बहुत ज़्यादा चिंकी चिंकी फेस ना आए, बस हल्की सी शाइन दे। तो ये मेरा हाइलाइटर भी लग गया है। अब इसके बाद बारी है जी फटाफट से मस्कारे की। तो चलें जी मस्कारा लगाती हूँ। मस्कारा मेरे पास ये मिस रोज़ का है, तो बस इस तरह मैं हल्का हल्का सा ही मस्कारा लगाऊंगी। वैसे भी मेरी जो है वो लैशेज़ लंबी ही हैं, ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, तो बस इस तरह हल्का सा ये जी मस्कारा जाएगा आइज़ पर। और ये जी आइज़ भी हो गए डन। इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं करती आइज़ पर। इसके बाद
इसके बाद अब बारी है जी लिप पेंसिल की। तो ये मेरे पास ब्राउन कलर की लिप पेंसिल है, इससे मैं लिप्स की शेप बना लूँगी अच्छे से। और फिर ये जी यहाँ पर मैं लिप्स के अच्छे से शेप बना रही हूँ सारे इक्वल सी इस तरह पर आसानी से शेप बनाकर जो है अगर आप कोई भी लिपस्टिक या लिप ग्लोस या मैट कुछ भी लगाते हैं तो बहुत अच्छे से लग जाता है, बाहर नहीं आता। तो इसलिए मेरे पास ये गोल्डन से कलर की पेंसिल थी, मैंने इसी से शेप बनाई और उसके बाद अब मैं शेप मेरी बन गई है। अब मैं लगाऊंगी इसके बाद जी ये लिप ग्लोस। तो ये मेरे पास मेहरून कलर का लिप ग्लोस है। वैसे भी शादी के बाद जब आप किसी भी दावत पे जाते हैं तो सब कहते हैं जी लाइट कलर नहीं डार्क कलर लगाओ, तो ये मेहरून कलर का लिप ग्लोस था, तो ये मैं लगा रही हूँ इस तरह। ये बहुत ही प्यारा सा है जो कलर है। और वैसे भी मेरा लाइट कलर का ड्रेस था तो उसके साथ डार्क कलर की जो है लिपस्टिक बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, तो इसलिए मैंने ये वाली लिपस्टिक लगाई है। ये मेहरून मेहरून सा कलर है तो इसको मैं ऐसे लगा रही हूँ। और जो शेप बनाई थी मैंने पेंसिल से उसी के बिल्कुल ऊपर ऊपर लगा रही हूँ ताकि बाहर ना निकले। तो ये जी
हम्म तो ये मेरी लिपस्टिक भी लग गई। लिपस्टिक लग गई है, अब लगाती हूँ, अब बारी है लाइनर की। तो ये मैं लाइनर लगा रही हूँ, सिंपल सा बस लाइनर लगाती हूँ, ज़्यादा नहीं लगाती, बिल्कुल बारीक सा ही लाइनर। और यहाँ पे लाइनर भी लग गया है। लाइनर लगाने के बाद अब बारी है जी हाइलाइटर। ये हाइलाइटर जो है ये मैं आइज़ के नीचे बिल्कुल लगा रही हूँ और आइज़ के दरमियान में। यहाँ पे मैंने बेस वगैरह नहीं लगाई थी तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हाइलाइटर लगा रही हूँ कि शाइन आ जाए अच्छे से और आइज़ ज़रा अच्छे से लगें। तो यहाँ पे नीचे भी थोड़ा थोड़ा इस तरह से ना मैं हाइलाइटर अप्लाई कर झटपट रेडी हो चुकी हूँ और अब बारी है बाल स्ट्रेट करने की। और बाल स्ट्रेट कर लिए हैं और ये मेरी फाइनल लुक है और ये था मेरा ड्रेस। तो ये थे साथ में शूज़। तो कैसे लगा मेरा ड्रेस आप लोगों को कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ये इसके इस तरह के जो है एम्ब्रॉयडरी बाजू हैं और ज्वेलरी जो है वो मैं गोल्ड की पहनती हूँ। तो यहाँ पर बस मैंने गोल्ड की रिंग्स और बारीक सी चेन्स पहनी है और कानों में जो है इस तरह मैंने गोल्ड के जो है टॉप्स पहने हैं। तो जब बस मैं रेडी हूँ और अब हम लोग जाएंगे। तो ये था मेरे आज का व्लॉग।
सुबह में makeup किया था और अब रात हो चुकी है, दस साढ़े दस का टाइम हो गया। और आप देखें बेस अभी तक बिल्कुल वैसी की वैसी है, कहीं से भी क्रीज नहीं हुई, कहीं से भी ख़राब नहीं हुई और फेस भी बिल्कुल फ्रेश है। चेक करें कहीं से भी कुछ भी ख़राब नहीं हुआ है, बिल्कुल नेचुरल बेस लग रही है, makeup भी सारा वैसे का वैसा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, ये था मेरा आज का व्लॉग। I hope मेरे आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, मेरा makeup का स्टाइल आप लोगों को पसंद आया तो इसको लाइक एंड शेयर कर दें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट व्लॉग के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।